Hey friends, welcome back in next lecture. Today our topic is new tags, attributes and input types in HTML5. I am Mahmood Khan and you are watching LogicStars. So let's get started. Friends, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि आज जो हमारा topic है वो हम discuss करेंगे कि HTML5 ने वो कौन से new attributes, tags and input types introduce करवाई हैं जो HTML4.01 में नहीं थी या इससे पहले जितने भी version थे उसमें नहीं थी तो चलिए friends हम देखते हैं ये कुछ tags हैं आपके सामने इसकी list है ये tags जो हैं HTML5 ने introduce करवाई हैं इसके कुछ जो है कुछ टेग्स को आपको semantic tags का नाम भी दे दे सकते हैं semantic tag basically वो tags होते हैं जो basically अपना कुछ self defining meaning रखते होते हैं इसके नाम से ही आपको पता जल जाए कि इसके कुछ मिलेंगे like number one पे header है footer है section है article है side है ये क्या है आपको नाम से ही पता लग रहा है कि header और footer क्या चीज़ हो सकती है यानि आपके document का या तो कोई header area हो सकता है या footer area हो सकता है वो किसी table में अगर आप use कर रहे है तो table का header हो सकता है footer में use कर रहे है तो footer का table का footer area हो सकता है तो यह क्या self defining है तो ऐसे tag को आप semantic tag करते हैं इसके लावा फ्रेंड आपके पास embed, command, time, nav, h group, keygen, mark, meter, progress, ruby, wbr, bdi, details, data list, output, embed, source, track, svg, audio, video, canvas, यह फ्रेंड आपके सामने list of tags है अब इंशाललह हम आगे detail में इसको पढ़ेंगे one by one जितना हमारा course में cover कर पाएं इसको जरूर करेंगे लेकिन यह आपके सामने list होना तो लाज़िए थी ना कि आपको पता हो कि stml5 में क्या कुछ नहीं आया है तो next slide पर friends move करते हैं यह friends हमारे पास कुछ attributes थे जो stml5 ने new introduce कर वाया है unlike auto complete, auto focus, form action, form तो friends basically इसमें रही है form तो पहले का भी था ठीक है आपके सामने यह चीज़ें आ रही है यह friends html5 के attributes हैं जो introduce करवाएगे हैं उसके बाद friends हम input types को भी देख लेते हैं कि यह input types जो है यह new introduce होई है html5 में like color अब आप क्या कर सकते हैं आप user से color भी ले सकते है color like को क्या करेगा जब आप यह input type फिल use करेंगे तो वहाँ पे color selection box आ रहाएगा उस पे प्लिक करेगा तो user वहाँ से पूरे box जो है color select कर सकता है तो आप उसकी जो है value जो है hexadecimal value जो है वह आपने पास receive कर सकते है variable वगरा में store कर सकते है इस तरह date है, date time, local है, date time है, email है, month है, number है, range है, search है, tell है, time है, URL है, week है तो यह सारे जो है input type C, यह सारे new introduce हूँ है, तो इसने बहुत सा यह assign कर दिया, like, tell है, tell है, tell करता है, basically, आपको खुद ही बता रहा है कि यह telephone number जो है, collect करने के लिए use होगा, time जो है, time के लिए use होगा, time यह कुछ time, date, time local, date, time, month, number, यह आप बस में तक्रीबन मिलते जूरते ह आपको यूज करेंगे न, इंशालला है हम चलके यूज करेंगे तो आपको इसका डिफ्रेंस होगा, वह बता चल जाएगा, तो यह थी friends, list आपके सामने, attributes की, tags की, input types की, I hope आपको जो है, इसका concept तो clear हो गया होगा, इंशालला friends, मिलते हैं next lecture में, मेरे page को like करना मत देगा, मिलते हैं next lecture में, thanks for watching, आला आपिस